हेलो स्टूडेंट, तो आज हम पढ़ने वाले हैं लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, ठीक। तो ये है हमारा लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन। तो लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं? तो पहला हमारा है dependent variable and its derivative in first degree only, ठीक है। तो हमने पहले लेक्चर में बताया था कि डिग्री और ऑर्डर क्या होता है, ठीक है। तो डिग्री मीन्स कि अगर ये d y by d x दे रखा है तो लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन में जो यहाँ पे इस पर डिग्री होगी वो हमेशा क्या होगी, फर्स्ट डिग्री ही होगी। यहाँ पे ऐसा नहीं देख सकते आप कि लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन में इस तरीके से दिया हो, ठीक है। अगर इस तरीके से दे रखा होगा तो ये हमारा गलत होगा, ठीक है। दूसरा क्या दे रखा है, all derivative should be in polynomial form, ठीक है। जो भी डेरिवेटिव होंगे वो पॉलिनोमियल फॉर्म में होंगे, ऐसे नहीं होंगे, ठीक है। जैसे हो गया हमारा एक example d y by d x y square sine x plus is equal to L N x, ठीक है। तो ये हमारा क्या आ गया, एक्सपोनेंशियल फॉर्म, तो ये हमारा लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन नहीं होगा, ठीक है। और फिर तीसरा क्या दे रखा है, the order may be more than one, ठीक है। हो सकता है कि ऑर्डर, ऑर्डर क्या होता है, जैसे d y by d x, ये हमारा क्या है, फर्स्ट ऑर्डर है। अगर इसका सेकंड ऑर्डर लिखना हो तो क्या हो जाएगा, d y square by d x square, ठीक है। तो ये हमारा हो गया सेकेंड, सेकेंड ऑर्डर, ठीक है। तो कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन जो हो वो ऑर्डर एक से ज़्यादा का हो, ठीक है, एक से ज़्यादा का हो, ठीक है। लेकिन हमें किसके लिए पढ़ना है, केवल फर्स्ट ऑर्डर के लिए पढ़ना है, ठीक, फर्स्ट ऑर्डर के लिए पढ़ना है, ठीक है। और अगर nth ऑर्डर का हमें लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन दे रखा हो तो उसे हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, इस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, ठीक। तो हमें पढ़ना है linear differential equation for first order, ठीक है। तो फर्स्ट ऑर्डर के लिए जो जनरल, जनरल ठीक है, एक्सप्रेशन होता है वो क्या होता है, जनरल एक्सप्रेशन जो होगा वो क्या होगा, वो हमारा होता है d y by d x, d y by d x plus p y is equal to q, ठीक है। ये हमारा होता है general expression for linear differential equation for first order, ठीक है, फर्स्ट ऑर्डर के लिए। और अगर नहीं दे रखा है तो हम सबसे पहले इस तरीके से हम कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। देन आफ्टर हम क्या निकालेंगे, फाइंड इंटीग्रल या इंटीग्रेटिंग फैक्टर, इंटीग्रेटिंग फैक्टर जिसे हम क्या कहते हैं, I F से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है, I F से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। I F is nothing but E पे पावर, ठीक है, integral of P D x, ठीक है, पी डी एक्स, ई पे power integral of P d x. तो इसे हम निकालते हैं। देन आफ्टर लिखेंगे solution, solution for linear डिफरेंशियल इक्वेशन, ठीक है। जब हम इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकाल लेंगे, सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम डिफरेंशियल इक्वेशन को इस तरीके से कन्वर्ट करेंगे, और अगर है तो फिर क्या करेंगे, इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालेंगे, और इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालने के बाद सोल्यूशन निकालते वक्त हम क्या करेंगे, y इंटू ई पे पावर, ठीक, p d x is equal to integration of q into e पे power p d x plus c, ठीक है। ये होता है हमारा किसी भी लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन के लिए सोल्यूशन निकालने का तरीका, ठीक है। तो हम पहले क्या करेंगे, इंटीग्रेटिंग फैक्टर करेंगे, फिर उस इंटीग्रेटिंग फैक्टर को y से मल्टीप्लाई कर देंगे और यहाँ पे इंटीग्रेटिंग फैक्टर को q से मल्टीप्लाई करके उसका इंटीग्रेशन निकाल देंगे, ठीक है। तो ये हो गया हमारा क्या, सोल्यूशन। इस तरीके से हम सोल्यूशन निकालेंगे किसके लिए, लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन के लिए, ठीक है। तो चलिए हम पहला एग्जाम्पल देखते हैं, ठीक है। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन होगा solve x ln x dy by dx plus y is equal to two L N x, ठीक है। तो ये हमारा इस फॉर्म में नहीं दे रखा है, तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, इसे कन्वर्ट करेंगे। तो ये हो जाएगा dy by D x, क्योंकि dy by D x के बगल में कोई भी कोफिशिएंट नहीं होना चाहिए, तो यहाँ से हम क्या करेंगे, x एल एन एक्स से डिवाइड कर देंगे, और फिर यहाँ भी ये हो जाएगा x एल एन एक्स और ये हो जाएगा y, और ये हो जाएगा यहाँ पे टू बाई एक्स, ठीक है। तो फिर क्या हो गया, अब देखिए ये हमारा क्या आ गया p, ये हमारा क्या आ गया q। तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर कैसे निकालते हैं, integrating factor is equal to e पे power integration of one by x L N x, ठीक है, और ये हो गया हमारा डी एक्स, ठीक है। तो अगर लिख दें पुट, ठीक है, अगर इसे इंटीग्रेशन करें, ठीक है, इंटीग्रेशन को अलग से कर लेते हैं, ठीक है। अगर ये इंटीग्रेशन होता है x L N x d x, ठीक है, तो क्या लिखते हैं, put L N x is equal to t, then ये क्या हो जाएगा one by x d x is equal to d t, ठीक है। तो यहाँ क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, तो यहाँ पे हम इसकी वैल्यू लिखेंगे तो ये हो जाएगा one by t d t, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा एल एन टी, और टी क्या है हमारा यहाँ पे एल एन एक्स, ठीक है। तो यहाँ से लिखेंगे ई पे power L N L N x, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा, ये ये हो जाता है एल एन एक्स, ठीक है। तो हमने क्या निकाल लिया, इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकाल लिया। तो अब डायरेक्टली यहाँ पे लिखेंगे, ये हो गया इंटीग्रेटिंग फैक्टर y, और ये क्या होता है p d x, और ये क्या होता है फिर सोल्यूशन में q into integrating factor p d x plus c. तो y into L N x हो जाएगा, y into L N x, और इंटीग्रेशन ऑफ q क्या है हमारा, q हमारा है two by x into L N x plus c, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा यहाँ से y L N x is equal to two integration of L N x by x plus c, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा डी एक्स होगा, ये भी हमारा डी एक्स होगा और ये भी यहाँ पे डी एक्स होगा, ठीक है। तो यहाँ पे y L N x is equal to लिखेंगे टू, और अगर एल एन एक्स को हम पुट करेंगे, यहाँ लिखेंगे put L N x is equal to t, then क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा one by x d x is equal to d t, ठीक है। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं डायरेक्ट कि ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा one by two t square plus c, ठीक है। तो हो गया वाई एल एन एक्स, ठीक है, और ये हो गया टी स्क्वायर, और टी हमने क्या माना था एल एन एक्स स्क्वायर, तो ये जाएगा L N x square plus c, ठीक है। तो ये हमारा क्या आ गया, यहाँ से सोल्यूशन आ गया, ठीक। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है, ठीक है। तो इस तरीके से हम किसी भी लीनियर इक्वेशन का सोल्यूशन निकालते हैं, ठीक। अब देखते हैं कि अगर कोई इक्वेशन लीनियर फॉर्म में ना दे रखा हो तो उसे कैसे चेंज करते हैं लीनियर फॉर्म में, ठीक है, ठीक। तो ये देखेंगे यहाँ पे सेकंड है इक्वेशन, इक्वेशंस रिड्यूसिबल, ठीक है, रिड्यूसिबल टू लीनियर फॉर्म, ठीक है, लीनियर फॉर्म, ठीक है। तो इसे हम देखते हैं। तो equation reducible to linear form कैसे होता है, अगर कोई इक्वेशन हमारा, ठीक है, लीनियर फॉर्म में ना दे रखा हो तो उसे हम क्या करते हैं, कोई सब्स्टिट्यूशन करके हम उसे लीनियर फॉर्म में चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो एक क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन वन, ठीक है, इसमें दे रखा है solve, solve y sine y, ठीक है, साइन एक्स है, sine x d y by d x is equal to cos x sine x minus y square, ठीक है, ठीक है। तो अब देखिए, तो इनमें सारे हमारे क्या है, फर्स्ट डिग्री में है सिवाय वाई स्क्वायर के, ठीक। तो हम क्या करेंगे, वाई स्क्वायर के जगह कोई फर्स्ट डिग्री वाला सब्स्टिट्यूशन कर देंगे, तो ठीक है, तो ये क्या हो गया अब, अब ये हमारा वन डिग्री में बन गया, ठीक है। तो ये हो जाएगा two y d y by d x, x के रिस्पेक्ट में हम डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, और ये हो जाएगा d z by d x, ठीक है। तो अब यहाँ से क्या हो जाएगा, यहाँ से हो जाएगा वाई साइन एक्स और d y by d x के जगह क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा One by two y d z by d x, ठीक है। और ये क्या हो गया, cos x sine x minus z, ठीक है। तो अब क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा साइन एक्स बाई टू और ये हो गया d z by d x, और इधर क्या हो जाएगा, इधर हो जाएगा कॉस साइन और एक्स, और ये कितना हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा जेड इंटू कॉस एक्स, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, जेड और कॉस एक्स को इस साइड ले आएंगे, तो ये हो जाएगा हमारा sine x by two d z by d x plus z cos x is equal to cos x और साइन एक्स, ठीक है। अब जैसा कि हमने बताया था कि ये d z by d x है, अब इसे लीनियर फॉर्म में चेंज करने के लिए इसके बगल वाले को यहाँ से हटाना पड़ेगा, तो हमारा क्या हो जाएगा, वो लीनियर फॉर्म में आएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसे लिखेंगे यहाँ पे d z by d x और टू को उधर भेज दिया और साइन को भी, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा साइन से डिवाइड कर दिया तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा z two z into sine नीचे आएगा तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा cot x is equal to, और इस साइड गया तो क्या हो जाएगा टू कॉस एक्स, ठीक है। तो ये हमारा आ गया एक्सप्रेशन, ठीक। तो ये हमारा क्या आ गया, ये हमारा हो गया P और ये हमारा क्या हो गया Q। तो आइए फैक्टर निकालेंगे, integrating factor, integrating factor is equal to e पे पावर p d x. तो ये क्या हो जाएगा, p d x हमारा ये हो जाएगा ई पे पावर p कितना होगा, p हो जाएगा two cot two cot x d x, ठीक है। तो होगा नहीं क्योंकि जेड क्या है हमारा डिपेंडेंट वेरिएबल है, ठीक है। तो यहाँ से जब इसे इंटीग्रेट करेंगे तो ये आ जाएगा ई पे power two L N sine x, ठीक है, जिसे हम लिख सकते हैं साइन स्क्वायर एक्स, ठीक है। तो यहाँ से ये आ गया। तो अब क्या लिखेंगे, solution y into sine square x is equal to integration of q क्या है, q हमारा है two cos x into integrating factor mean sine square x plus c. तो अब क्या हो जाएगा, ये y साइन स्क्वायर एक्स, ठीक है, और ये कितना हो जाएगा, इसे जब इंटीग्रेट करेंगे तो ये हमारा आता है, ठीक है, यहाँ लिखेंगे dx, ठीक है। तो जब इसे इंटीग्रेट करेंगे तो ये हमारा आता है, ठीक है, यहाँ पे हम साइन एक्स को t पुट कर देंगे तो ये हमारा क्या आ जाएगा, ये हो जाएगा two by three sine cube x, ठीक है, और ये हो जाएगा यहाँ पे c, ठीक है। तो इस तरीके से पे y नहीं होगा, ठीक है, तो इस तरीके से यहाँ पे y नहीं होगा, यहाँ पे z होगा, ठीक है, ये हो गया z, ठीक है, z, ठीक है। तो z की जगह हम क्या पुट कर देंगे, यहाँ पे पुट कर देंगे y square sine square x is equal to two by three sine cube x plus c, ठीक है। तो इस तरीके से हमारे ये आ जाएगा सोल्यूशन, ठीक। तो ये हमारा था equation reducible to linear form. इसमें क्या करते हैं, सबसे पहले हम किसी एक को, ठीक है, जैसे यहाँ पे हमने वाई स्क्वायर को रखा, क्यों, क्योंकि वाई स्क्वायर हमारा सेकेंड डिग्री में था, इस वजह से हमने वाई स्क्वायर की जगह जेड पुट किया, तो सारे हमारे क्या आ गए, लीनियर में आ गए, और क्या आ गए, फर्स्ट डिग्री में आ गए, ठीक है। फर्स्ट डिग्री में आने के बाद हमने क्या किया, फिर वही जैसे लीनियर फॉर्म का स्टेप होता है, सबसे पहले हमने क्या करना है, by d x plus p y is equal to q में, ठीक है, चेंज करना है। फिर क्या करना है, फिर I F मतलब इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालना है, ठीक। फिर उसके बाद सोल्यूशन के लिए उसका जनरल एक्सप्रेशन लिख देना है, ठीक है। तो इस तरीके से हम तीन स्टेप में solution of linear differential equation ला सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा आज का लेक्चर था, ठीक है। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, जो कि हमारा लास्ट लेक्चर होगा ऑन बर्नौली इक्वेशन, ठीक है। Thank you.